BJP प्रदेश प्रवक्ता Laxmikant Bhardwaj ने बीजेपी मीडिया सेंटर पर प्रेस वार्ता आयोजित करी, जहां उन्होंने कांग्रेस सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने प्रदेश में बीते 24 घंटे के दौरान दुष्कर्म और हत्या की घटनाओं को लेकर कांग्रेस सरकार को अराजक और गैर जिम्मेदार करार दिया। उन्होंने भीलवाड़ा, बीकानेर और दौसा में हुए अपराध के लिए कांग्रेस सरकार को जिम्मेदार ठहराया। इसी के साथ साध्वी अनादि सरस्वती ने Congress ज्वाइन करने के कहा कि साध्वी पहले भी बीजेपी में नहीं थी और गौ संरक्षण की बात करने वाली साध्वी को मुख्यमंत्री गहलोत से सवाल करना चाहिए था कि लंपी वायरस के समय प्रदेश में 9 लाख गायें मरी, तब मुख्यमंत्री गहलोत ने गायों के लिए क्या किया। इस दौरान Laxmikant Bhardwaj ने मोदी सरकार की सराहना भी करी। इन्हीं सब मुद्दों पर Navtej TV के वरिष्ठ संवाददाता उमंग माथुर ने Laxmikant Bhardwaj से खास बातचीत की।
चुनाव अब से कुछ ही महीनों बाद होने वाले हैं और जाहिर सी बात है तमाम पार्टियां विधानसभा चुनावों को जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है, तो वहीं आरोप प्रत्यारोपों के दौर भी लगातार चल रहे हैं। हमारे साथ में बीजेपी के प्रमुख प्रवक्ता Laxmikant Bhardwaj जी हमारे साथ मौजूद हैं। लक्ष्मीकांत जी, आप जिस प्रकार से Rajasthan में अपराध बढ़ता जा रहा है, बीजेपी के निशाने पे लगातार Congress है, इन्हीं अपराधों को लेकर आज आपकी प्रेस वार्ता थी, क्या उसका मुख्य विषय था?
देखिए, हम Rajasthan में मुख्य विपक्षी दल हैं अभी तक, और ये हमारा धर्म बनता है कि Rajasthan में जो घटनाएं घटती हैं Rajasthan के लोगों के ऊपर, उनके ऊपर अपनी प्रतिक्रिया दें, उनको उनकी आवाज़ को बुलंद करें। अभी पिछले 24 घंटे Rajasthan पर बहुत भारी थे। Rajasthan में कई सारी हत्याएं और कई बेटियों के साथ दुष्कर्म जैसी घटनाएं हुई। बीकानेर में एक युवती के साथ दुष्कर्म हुआ, उसका वीडियो वायरल कर दिया गया, उसने दुखी होकर आत्महत्या कर ली। भीलवाड़ा में एक महिला के साथ दुष्कर्म हुआ, उसका वीडियो वायरल हुआ, उसने आत्महत्या कर ली। दौसा में एक युवती का अपहरण हुआ, उसके साथ गैंगरेप हुआ और उसको अर्धनग्न अवस्था में पटक कर चले गए। ये हमारी बेटियों की स्थिति है Rajasthan में। कितनी दुष्कर्म की घटनाएं और हुई है। कोटा में एक पीट पीट कर व्यक्ति को मार दिया, उसको जलाकर पटरियों पर फेंक के चले गए। सोजत में पीट पीट कर मार दिया, हनुमानगढ़ में पीट पीट कर मार दिया, बालोतरा में पीट पीट कर मार दिया, झालावाड़ में एक व्यक्ति की लाश मिली। ये 24 घंटे के जो मैं बातें आपको बता रहा हूँ, Rajasthan ऐसा प्रदेश था नहीं जिसे Congress पार्टी ने बना दिया है। तो समझने की बात यह है कि Rajasthan पाँच साल में जो Congress ने बनाया है वो लोगों को दिखना चाहिए कि Congress की सरकार ने किस तरह यहाँ पर लोगों के साथ अन्याय अत्याचार किया और उसकी इस कुनीतियों की वजह से आज Rajasthan किस स्थिति में पहुँच गया है। इसीलिए आज हमने अपनी बात रखी है।
बिल्कुल, आ, कल जैसे आ, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कल आ, Rajasthan की धरती पे मौजूद थे और, और उन्होंने प्रेस वार्ता में ये साफ संदेश दिया है कि अगर हम यहाँ पर होते तो जिस प्रकार का इलाज अपराधियों का हमने उत्तर प्रदेश में करा है वैसा का वैसा इलाज हम यहाँ Rajasthan में करते हैं, अपराधियों को सर उठाने का मौका नहीं मिलता। तो क्या हम ये उम्मीद लगा सकते हैं कि अगर आपकी सरकार Rajasthan में बनती है तो जो योगी आदित्यनाथ जी कहकर गए और जो आरोप आप वर्तमान सरकार पर लगाते हैं वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा?
निश्चित मानकर चलिए आप, पच्चीस नवंबर को Rajasthan में मतदान है, तीन दिसंबर को सरकार बन जाएगी। चार दिसंबर से Rajasthan में आपको परिवर्तन दिखेगा। Rajasthan में जो अपराधी घूम रहे हैं या तो वो Rajasthan छोड़ दें या सरकार उनको छुड़वा देगी। Rajasthan आज जो कुछ भी बिगड़ी हालात में है, अराजकता में है, वो Rajasthan की सरकार की वजह से है। सरकार ने पैसा खाने के लिए, भ्रष्टाचार करने के लिए, लूट करने के लिए ऐसा वातावरण यहाँ प्रदेश में बना दिया। अपराधियों के साथ सांठगांठ की, पुलिस के लोगों को खुली छूट नहीं दी। आज जो स्थिति बनी है उसके लिए Congress पार्टी की सरकार जिम्मेदार है। अगर सरकार सख्त हो तो हर प्रकार का अपराध रोका जा सकता है। ये उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने करके दिखाया। उत्तर प्रदेश जैसा अराजकता सात साल पहले जो वहाँ पर थी, उसको किस तरह पटरी पर लेकर आए हैं योगी आदित्यनाथ। उसी तरीके से Rajasthan में जो, Rajasthan तो अपेक्षाकृत शांत प्रदेश था पाँच साल पहले, यहाँ पर तो हर तीसरा पर्यटक Rajasthan आता था भारत आने वाला। तो आज जो Rajasthan बना वो तो Congress पार्टी के पाँच साल के कुशासन की वजह से बना है। जैसे ही हमारी सरकार आएगी हम अपराधियों पर नकेल कसेंगे, उनके साथ वही बर्ताव होगा जो उन्होंने लोगों पर करने की कोशिश की है।
आज के परिप्रेक्ष्य की अगर बात करें लक्ष्मीकांत जी, तो आज दो घटनाक्रम हुए। एक तो बीजेपी की तीसरी सूची आई है अट्ठावन लोगों की, और दूसरा Congress ने एक साध्वी को जो बीजेपी से ही ताल्लुक़ रखती थी उनको बीजेपी छुड़वा के Congress ज्वाइन करवाई है। और उस प्रेस वार्ता में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि असली सनातनी तो हम हैं, बीजेपी तो सिर्फ ढोंग करती है।
देखिए, पहली बात तो यह है कि वो बीजेपी की मेंबर थी नहीं, बीजेपी से उनका कोई संबंध नहीं है। Congress पार्टी ने उनको ज्वाइन कराया, अच्छी बात है, लेकिन मुझे तो लगता है कि बहुत ही अच्छा अवसर था कि साध्वी जी वहाँ विराजी थी और पास में अशोक गहलोत जी थे, सीएम थे, तो मुख्यमंत्री जी से वो पूछ लेती कि मैंने भगवा कपड़े पहने हैं, मैं सनातन के लिए काम करती आई हूँ, तो मुख्यमंत्री जी जवाब दे दीजिए कि नौ लाख गोवंश हमारा लंपी में तड़प तड़प कर मर गया, आप क्या कर रहे थे? तीन दर्जन साधु संतों की हत्या हो गई, आप क्या कर रहे थे? कितने सारे हमारे युवकों को पीट पीट कर मार दिया गया मुस्लिम समुदाय के लोगों के द्वारा, तब आप क्या कर रहे थे? कितने दंगे Rajasthan में हुए, उसके ऊपर आप क्या कर रहे थे? हिंदू नववर्ष, न, न, आपकी हनुमान जयंती, आपका परशुराम जयंती, इन सब के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया, पीएफआई को आपने इजाज़त दी, तब आप क्या कर रहे थे? तो इन बातों का जवाब साध्वी जी को वहीं तुरंत मंच पर अशोक गहलोत जी से ले लेना चाहिए था, मुझे लगता है ज़्यादा ज़रूरी था।
एक आखिरी सवाल ये है कि आज जारी हुई उम्मीदवारों की लिस्ट में स्वामी बाल मुकुंदाचार्य को हवा महल सीट से उतारा गया है, और पहले की अगर सीटों की हम बात करें, भले विद्याधर नगर हो, झोटवाड़ा हो, हवा महल हो, आमेर हो, इन तमाम सीटों पर हवा महल को अगर छोड़ दें तो इन बाकी की सीटों पर अभी तक Congress अपना कोई उम्मीदवार उतार नहीं पा रही है और हालात ये हो गए हैं कि Congress के कई बड़े-बड़े नेता चुनाव लड़ने से मना कर चुके हैं।
देखिए, स्थिति ये हो चुकी है क्योंकि उन नेताओं को पता है कि Congress एक डूबता जहाज है, Congress पूरी तरह खत्म होने वाली पार्टी है। विपक्ष के नेता को जितनी सीटें चाहिए बनाने के लिए उतनी सीटें भी Congress पार्टी की आने वाली नहीं है। तो उस परिस्थिति में आज जो Congress के समझदार नेता है वो चुनाव लड़ने से मना कर चुके हैं, क्योंकि उनको पता है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के सामने उनकी जमानत भी नहीं बचने वाली है।
तो थे हमारे साथ लक्ष्मीकांत जी, इनका साफ तौर पर कहना है कि Rajasthan में जो अपराध जिस प्रकार से लगातार बढ़ता जा रहा है और पिछले 24 घंटों की हम बात करें तो हत्या, लूट, बलात्कार, डकैती जैसे कई ऐसे गंभीर अपराध पिछले 24 घंटे में हुए जो कि नहीं होने चाहिए थे, और ये इसलिए हुए क्योंकि यहाँ पर प्रदेश के जो मुखिया हैं वही गृह मंत्री हैं, कानून व्यवस्था संभालना उनके हाथ में है, लेकिन वो इसे संभालने में पूरी तरह नाकाम रहे हैं।
साध्वी जी के Congress ज्वाइन करने के सवाल पर साफ तौर पर लक्ष्मीकांत जी ने ये कह दिया है कि साध्वी जी जो कि गेरुआ वस्त्र पहनकर, भगवा वस्त्र पहनकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के साथ में बैठी थी, उनको ये पूछना चाहिए था मुख्यमंत्री से कि इतने साढ़े चार साल पाँच सालों में जो भी अत्याचार हिंदुओं पे, सनातन संस्कृति पे, हिंदू त्योहारों पे, गौवंश पे जो हुए हैं, उसके बारे में आपने क्या किया। तीसरी बात, हवा महल से आज स्वामी बालमुकुंदाचार्य को टिकट दिया गया है। जाहिर सी बात है, एक और हिंदू चेहरा, एक और सनातनी चेहरा बीजेपी ने आज मैदान में उतारा है। लेकिन तमाम जो दूसरी सीटों की हम बात करें, भले वो विद्याधर नगर सीट हो, झोटवाड़ा सीट हो, आमेर सीट हो, वहाँ से Congress अभी तक अपना कोई उम्मीदवार घोषित नहीं कर पाई है, जिसके जवाब में लक्ष्मीकांत जी का साफ तौर पर कहना है कि Congress के समझदार नेता ये जान चुके हैं, ये समझ चुके हैं कि बीजेपी को हराना अब की बार आने वाले विधानसभा चुनावों में बिल्कुल भी हम कह सकते हैं कि आसान नहीं है, इसीलिए उन्होंने चुनाव लड़ने से ही इनकार कर दिया है। खैर, अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि एक सौ बयासी के आसपास बीजेपी अपनी सीट घोषित कर चुकी है, अठारह नाम अभी बाकी हैं, वो एक दो दिन में वो आ ही जाएंगे। Congress के पास इस समय सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि बड़े चेहरों के सामने वो किसको उतारे, वो भी ऐसे समय में जब Congress के ही कई दिग्गज नेता चुनाव लड़ने से मना कर चुके हैं। जाहिर सी बात है, ये विधानसभा चुनाव अब की बार काफ़ी रोचक सिद्ध होने वाला है। सहयोगी कैमरामैन राकेश गुप्ता के साथ उमंग माथुर, Navtej TV, jaipur.
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.